ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर हर हर महादेव। गुरुजी, अभी हमने संस्कृत के बारे में पूरी चर्चा की और ये भी समझा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, स्टेट गवर्नमेंट्स को रिजर्वेशन रखना चाहिए।
जी।
अब हम बात करते हैं जो हमारा धर्म है। अभी इसमें ऐसा है कि पूरा जो विश्व है गुरुजी, ये धर्म के नाम से बढ़ गया है।
जी।
ये हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई है। और जबकि हमने ये सुना है कि प्राचीन जो पद्धति है वो सनातन पद्धति है और वो किसी की नहीं है, वो तो पूरे एक व्यवस्था है पूरे संसार को चलाने की। तो हमारे दर्शकों को आप ये बताइए, उनकी भी ये जिज्ञासा होगी कि सनातन पद्धति में और धर्म में क्या अंतर है।
संस्कृत भाषा ये कहती है, यह लोक के सुखम भुक्त्वा पर इस लोक में सुख भोगो परमात्मा का ध्यान और सहनावत इत्यादि। एक केवल हिंदू के लिए नहीं है, सबके लिए। साथ में खाओ, साथ में बैठो, साथ में मिलजुल कर रहो और राष्ट्र राष्ट्र की रक्षा करो। केवल हिंदू के लिए नहीं, संस्कृत सबके लिए। उसी तरह धर्म की बात है। धर्म जितने चले, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे मुस्लिम धर्म हो, कोई धर्म हो, सब कहाँ से शुरू हुई, सबकी शुरुआत कहाँ से हुई? सनातन धर्म की शुरुआत कब हुई? ऋग्वेद से। ऋग्वेद से सनातन धर्म की शुरुआत हुई। सभी लोग मानते हैं, पाश्चात्य पौरुष जितने विद्वान हैं सब लोग मानते हैं ऋग्वेद से ही सनातन धर्म चला। उसका आरंभ काल वेद से है। लेकिन और जितने धर्म हैं, जैसा कि आपने नाम लिया, क्रिश्चियन है, सबका आरंभ काल है यहाँ से यहाँ तक। लेकिन सनातन धर्म के लिए वेद परंपरा के अनुसार अनादिकाल से चला। तो आप बताओ क्या मानना चाहिए? जो चीज़ का प्रारंभ काल निश्चित है, कोई एक व्यक्ति ने किया, और जिसका प्रारंभ काल का कोई निश्चय नहीं है और उसका बनाने वाला कोई निश्चित नहीं है, एक तत्व। इस तरह से हम कैसे कह सकते हैं कि सनातन धर्म को छोड़कर और भी कोई सनातन रूप में माना जा सकता है? नहीं कह सकते। करेंगे तो सब में यही भावना आएगी, कब से आपका धर्म शुरू हुआ, आप मूक हो जाएंगे। और हमारे सनातन धर्म की जब पूछेंगे तो उसका जो आदि परमात्मा ही है, और तभी जब तक परमात्मा था तब से उसकी सृष्टि अनादिकाल। यही बात
तो जो सनातन की जो हमारी व्यवस्था लिखी गई है गुरुजी, वो क्या है? हमा-, हमारे घर के लिए क्या व्यवस्था कही गई है, हमारे को राज्य चलाने के लिए क्या व्यवस्था कही गई है, अर्थशास्त्र को चलाने के लिए क्या क्या कहा गया है?
सब है, सब है। हाँ, माने हमारे यहाँ मैंने शुरू में बताया आपको कि जब मनुष्य की सृष्टि हुई तब ब्रह्मा खुशी हुए, तम ब्रह्मा अवलोकथिशम मुदमापति। ब्रह्मा जब मनुष्य आपको बनाया तो खुश हो गए, लेकिन ब्रह्मा ने बनाया, लेकिन मनुष्य के लिए बताया नहीं कैसे तुम रहो, कैसे चलो, कैसे खाओ, कैसे राज्य चलाओ, ये सब नहीं। उसके लिए भगवान ने वेद का निश्वास के रूप में वेद का प्रकाशन किया। उस वेद में सबका निरूपण
गुरुजी, अब यहाँ पर एक प्रश्न आ रहा है।
हाँ
आदि गुरु शंकराचार्य जी ने चार मठों के की स्थापना की थी और इसी उद्देश्य से किया था कि अलग-अलग क्षेत्र में धर्म का प्रचार हो, प्रसार हो, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट चारों दिशाओं में धर्म फैले और उसकी रक्षा की जाए।
बना रक्षा। हाँ जी जी
अब जो हम ये अभी हाल देख रहे हैं कि हर मठ पे दो दो शंकराचार्य, तीन तीन शंकराचार्य आपस में कोर्ट केस लगा रहे हैं, आपस में लड़ रहे हैं।
हाँ।
बनने थे सिर्फ चार और आज के डेट में सौ से ऊपर है। हमने भी सुना है, हमारे दादाजी के गुरु रहे हैं स्वामी ब्रह्मानंद सरस्वती, जोशी मठ के के, के गुरु जी थे, वो मेरे दादाजी के गुरु थे।
हमारे स्वामी करपात्री से।
हमने ये सुना है कि वो एक सौ पैंसठ साल तक वो गद्दी खाली रही, उसके बाद स्वामी ब्रह्मानंद सरस्वती जी को उस गद्दी पर बिठाया गया।
हाँ
सौ, एक सौ पैंसठ साल तक वो गद्दी खाली रही।
हाँ
लेकिन अब उसके बाद अगर हम देख लेंगे, जब ब्रह्मलीन हुए स्वामी शंकराचार्य जी ब्रह्मलीन हुए, तब फिर उसके बाद में शांतानंद, शांतानंद जी आए, शांतानंद जी के बाद में फिर परंपरा आगे चलती गई।
शांतानंद आए।
लेकिन आप देखिए, अब तो पूरा आडंबर है, चार चार हो गए और आपस में लड़ भी रहे हैं, तो लोगों का विश्वास उन पर नहीं रहा है।
हाँ तीन चार हो गए।
तो वो कैसे फैसला करेंगे, किस तरीके से अपने धर्म की रक्षा करेंगे और आगे बढ़ाएंगे?
अब ये तो बड़ा बीभत्स प्रश्न। भगवान जब जाने लगे तो उद्धव ने पूछा, त्वं तु जास्यति देविन, परमात्मा आप चलो जाओगे, जगत की व्यवस्था कैसे होगी? तो कहा, आयन तु जुग धर्मो ही वर्तते कस। उद्धव से कहा, हे उद्धव, ये तो जुग धर्म है, किसी का दूषण नहीं। युग की परंपरा से युग के अनुरूप सब होना है और उसी को लेकर हमको आपको चलना है।
जी।
नहीं, भगवान से उद्धव ने पूछा, आप जा रहे हैं, हमारी व्यवस्था कौन करे? तो कहे, अंत जुग धर्मो ही वर्तते, ये जुग धर्म है, होता रहता। लेकिन योग्य पुरुषों को इसका निर्णय करना चाहिए कि जो चार पीठ है उसी का समर्थन करना चाहिए। सब लोग जुटकर एकजुट उसी का समर्थन।
यहाँ पर गुरुजी ने बहुत अच्छा कहा कि योग्य पुरुष का ही चुनाव करना चाहिए हर जगह हर पीठ पर बैठने के लिए, और चार ही पीठ मान्य है, चार पीठ पर ही चार शंकराचार्य होने चाहिए, योग्य पुरुष का चुनाव करना चाहिए।
हाँ हाँ जी
और उनको ही शंकराचार्य जी जितने भी बनेंगे चारों, उनको धर्म की रक्षा के लिए, धर्म के प्रचार और प्रसार के लिए उनको आगे आना पड़ेगा। यहाँ पर हम एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं और ब्रेक के बाद में ये चर्चा जारी रहेगी।